देश में इलेक्ट्रिक टूविलर्स को खरीदना अब सस्ता हो गया है इलेक्ट्रिक दोपईयां बनाने वाली कई कम्पनियों ने बीटे 2-3 महीनों के दौरान अपने प्रमुक और एंट्री लेवल मॉडल्स के दाम काफी घटाएं हैं कीमतों को कम करने की बड़ी वजाए उलेक्ट्रिक दोपईयां को ज्यादा फोर्टिपल बनाकर उसकी बिक्री बढ़ाना है यानि मार्जिन भले ही कम रहे लेकिन वॉल्यूम बढ़ने से ओवरॉल कवाई ज्यादा हो जाए इसी रणनिती के तहट टू विलर्स एवी के प्रमुख मॉडल्स के दाम 25 फीजदी यानि 20 से 25 रुपे तक कम किये गए हैं वहीं एंट्री लेवल मॉडल्स के दाम में औस्तन 15 से 17 फीजदी तक की कटोथी की गई है अगर बाजार में मिलने वाले लोग प्री टू विलर्स की कीमतों में आई कमी पर नज़र डालें तो उला इलेक्ट्रिक का S1X प्लस एक लाग दस हजार से 25 रुपे कम होकर 84,999 रुपे में मिल रहा है वहीं एथर एनर्जी का 450S भी 25,000 रुपे की कमी के साथ 1,99999 रुपे में मिल रहा है उकाया का फास्ट F4 1,37,990 की जगाव 1,19,990 रुपे में मिल रहा है वहीं जैमोपाई राइडर 12,000 रुपे सस्ता होका 99,145 रुपे में मिल रहा है बैटरी की कीमत में आ रही गिरावट का फायदा भी अब ग्रहकों तक पहुँचाया जा रहा है इलेक्ट्रिक दो पहियां की कीमत में 40% से ज्यादा हिस्सेदारी बैटरी की होती है बीते करीब 6 मईने में चाइनीज बैटरी की कीमतों में 40-50% तक कमी आई है इससे कई कमपनियों ने पूरी प्रोडिक्ट रेंज की ओस्तन कीमते 15% तक घटा दी है कीमतों में कमी की वज़ा ज्यादा मैनुफेक्चरस के बाजार में आने से बढ़ा मुकाबला भी है भारत समित दुनिया के कई देशों में लीथियम के भंडार मिलने के बाद इवी बैटरी में दबदबार रखने वाली चीनी निर्माताओं का मार्किट शेर अब घट रहा है इसके लाबा लीथियम आयन बैटरी के विकल्ब के तौर पर दूसरी बैटरियां भी तीजी से विक्सित हो रही है जिस से लीथियम आयन बैटरी की कीमतों में गिराबटा रही है इसके साथ ही मार्च येर एंडिंग से पहले स्टॉक क्लियर करने के लिए भी कीमतों में कटौती की गई है आने वाले समय में पैटरोल और ईवी टू विलर्स के दाम तकरीबन बराबर होने के अनुमान है दरसल पैटरोल टू विलर निर्माता इलेक्टिक दो पहियां के मॉडल बढ़ा रहे हैं फिलाल इनकी हिस्सेदारी करीब 5% है जो अगले 2-3 साल में कई गुना तक बढ़ सकती है इससे भी इलेक्टिक टू विलर के दाम तेजी से घट सकते हैं